दोस्तों बॉक्स ऑफिस में Vikram Vedha का क्या है भाई साहब हाल हो चुका है, रिलीज हुए 10 दिन, आज है डे 11। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Vikram Vedha Hrithik बाबू वाली Vikram Vedha, क्योंकि आपको पता है ना कि एक जो कमी थी, एक जो इसमें दाग था जिसने इस मूवी को भाई साहब डुबा दिया, यानी कि इस सिनारियो में, करंट सिनारियो में देखो भाई आ, कोई भी रीमेक मूवी चल नहीं रही। अगर आप लोग देखो बॉलीवुड ने बहुत रीमेक किया 2022 में, लेकिन सबका रिजल्ट एक ही आया, फ्लॉप या तो डिज़ास्टर। तो गाइज यहाँ पे एक बड़ा नाम, एक नहीं दो बड़ा नाम, सैफ और ऋतिक ने इस मूवी को दोस्तों कह सकते हैं कि बचाने में नाकामी हासिल की है। लेकिन फिर भी देखेंगे कि कमाई इसकी कितनी हो चुकी है, क्योंकि शुरुआत के 10 दिनों के दोस्तों ऑफिशियली जो डाटा है हमारे सामने आ चुके हैं। आज का भी प्रेडिक्शन लगाएंगे, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि नॉर्थ की ऑडियंस का जो स्वाद है वो भाई साहब कोविड के बाद अलग हो गया है। मतलब ओरिजिनल मूवी भी उनको अच्छी नहीं लग रही तो रीमेक मतलब क्यों देखेगा इंसान। मैं ये बात पहले भी कह चुका हूँ गाइस, देखो रीमेक का ये वक्त नहीं है, अभी कुछ क्रिएटिविटी दिखाना है, कुछ अलग तरीके के सब्जेक्ट को आपको दर्शकों के सामने लाना है, तभी शायद बॉक्स ऑफिस में दोस्तों जान आएगी और बॉलीवुड शायद सर्वाइव कर पाएगा। हालांकि ब्रह्मास्त्र ने दोस्तों हकीकत में 400 साढ़े चार सौ करोड़ की कमाई करके एक दवाई दिया, एक रिवाइव दिया, लेकिन दोस्तों उसके बाद वही जो पुराना माहौल है वो दोबारा लौट के आया और कई मूवी बॉक्स ऑफिस में फ्लॉप साबित हुई। जैसे कि आप लोगों ने देखा अमिताभ बच्चन की मूवी गुड बाय भी बॉक्स ऑफिस में बहुत जल्दी गुड बाय हो चुकी है। कोई गाइज यहाँ पे इंप्रेसिव नंबर गुड बाय की भी नहीं है। मुद्दे पे आते हैं कि भाई इसकी कमाई कैसी रही 10 दिनों की। देखो पहला हफ्ता इसका काफ़ी डिसेंट था, 58.57 करोड़ रुपए नेट में इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस से कमाया था। वहीं दोस्तों बात की जाए इसके डे 8 की, यानी कि इसके सेकंड फ्राइडे की, तो इसने अपने दूसरे फ्राइडे बहुत लिमिटेड कमाई की, 2 करोड़ चौवन लाख रुपए में मामला आ चुका था। अभी बात की जाए इस, इस मूवी ने शनिवार के दिन कितना कमाया, यानी कि ऑफिशियल शनिवार के फिगर में दोस्तों चौवन प्रतिशत का ग्रोथ देखने को मिला और 3.93 करोड़ रुपए का ऑफिशियल फिगर सामने आया, 3 करोड़ तिरानवे लाख रुपए। संडे से उम्मीद थी, हो सकता था कि पाँच साढ़े पाँच करोड़ रुपए की कमाई होती, लेकिन दोस्तों संडे का भी ऑफिशियल कमाई आ चुका है। संडे में इस मूवी ने अप्रॉक्सीमेटली 3.96 करोड़ रुपए की कमाई की। और देखो गाइस शनिवार और संडे की कमाई में कोई बहुत ज़्यादा गाइस डिफरेंस नहीं है। शनिवार को 3.93 तो संडे को 3.96 करोड़, यानी कि आप लोग देखो कि एक अच्छा एक एक दशहरा का मौका था इसके पास एक अच्छा कलेक्शन करने का। ऋतिक ने दोस्तों 2 अक्टूबर के माहौल में बहुत से हिट दिए हैं। वार आप लोग ले सकते हो, आप लोग ले सकते हो बैंग बैंग, और भी मेरे ख्याल से आई होंगी।
लेकिन दोस्तों ये मूवी बेनिफिट नहीं उठा पाई, एक दाग जो इस मूवी को ले डूबा रीमेक। बाकी गाइज अगर हम लोग बात करें 10 दिनों की टोटल कमाई तो 69 करोड़ रुपए। एक बात तो है कि लाल सिंह चड्ढा, रक्षाबंधन, पृथ्वीराज, इन बड़े बड़े सुपरस्टार से ये जो मूवी है ज़्यादा कमाती हुई दिखाई दे रही है नेट कलेक्शन में, यानी कि इसकी जो कमाई है 69 करोड़ रुपए का नेट फिगर रहा है। दोस्तों देखो ऋतिक रोशन एक बड़ा नाम है, तो ओवरसीज से भी अराउंड 37 करोड़ रुपए की कमाई हो चुकी है, सैंतीस करोड़। जगह इस 10 दिनों में ओवरसीज की कमाई 37 करोड़ रुपए की रही है। 10 दिनों का ग्रॉस इंडिया होता है 81.42 करोड़। इसने दोस्तों अपने बॉक्स ऑफिस में 118 करोड़ 118 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है 10 दिनों का। ये है भाई साहब ऑफिशियल फिगर 118 करोड़, बजट है 175 करोड़। तो दोस्तों पार तो नहीं हो पाएगा और ये वीकडेज में इसकी हालत और पंचर होगी। अभी आने वाला समय दोस्तों और इसके लिए बेकार होगा। अगर मूवी दोस्तों ओरिजिनल होती ना तो इसके पास 3 हफ्ता था, जब से ये रिलीज़ हुई है इसके पास 3 हफ्ता था, क्योंकि देखो भाई राम सेतु thank God से ही इसको दोस्तों थोड़ा डर था, लेकिन फिर भी कोई गाइज यहाँ पे कमाल नहीं हुआ। अगर बात की जाए इसके आज के दिन यानी कि डे 11, भाई साहब मंडे के दिन ये कितना कमाएगी, क्योंकि दोस्तों देखो जो पहला मंडे था वो गाइस कोई वर्किंग डे नहीं था, क्योंकि दशहरा का वीकेंड शुरू होता था तो वहाँ पे अच्छी कमाई सभी मूवी की हो रही थी, तो इसकी भी अच्छी कमाई हुई। लेकिन गाइस अगर हम लोग देखें इसका आज के दिन बहुत बुरा हाल होने वाला है। एक करोड़ पचास लाख रुपए, 1.50 करोड़ रुपए on day 11 second Monday के दिन ये कमाती हुई दिखाई दे रही है। और दोस्तों देखो इसकी ऑक्यूपेंसी मॉर्निंग 6.67, आफ्टरनून 8.37 और इवनिंग की मेरे हिसाब से अप्रॉक्सीमेटली 11% की है। दोस्तों अगर बात की जाए शोज़ तो मुंबई में इसके पास 417, दिल्ली में 499, पुणे में 163, बेंगलुरु में 88, तो हैदराबाद में 73, कोलकाता में 220, तो अहमदाबाद में 232। तो इस तरीके का इसके पास शोज़ है। 1.5 करोड़ ये कमाएगी अपने आज के दिन, यानी कि अपने बॉक्स ऑफिस में ऑन डे 11 सेकंड मंडे। तो कह सकते हैं कि भाई अनफॉर्चुनेटली गाइस ऋतिक रोशन की मूवी भी फ्लॉप हो गई, इस 2022 के हत्ते ये मूवी भी चढ़ गई। आपका क्या कहना है, लाइफ टाइम कहाँ तक पहुंचेगी गाड़ी, बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।